नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका rkclassess में। आज की क्लास में हम लोग bpscmains के लिए बात करने वाले हैं भारत एवं दक्षिण पूर्व एशिया के साथ जो ऐतिहासिक, सांस्कृतिक एवं जो वर्तमान रणनीतिक संबंध है उन पर भी विस्तार से चर्चा करेंगे। साथ ही इसके समक्ष क्या चुनौतियां हैं उसको भी देखेंगे और इस संबंध को और बेहतर बनाने हेतु क्या उपाय होने चाहिए उस पर भी प्रकाश डालेंगे। शुरू करने से पहले यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को <clears throat> ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, पास वाले बेल आइकन को दबा लें, वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें क्योंकि आजकल आप लोग शेयर करते नहीं हैं, तो रिक्वेस्ट है इसको अधिक से अधिक शेयर करें। सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि इसका लेक्चर का जो है पीडीएफ जो है आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। उससे भी इम्पोर्टेंट बात यह है कि नीचे जो है मेंस चैनल का लिंक दिया हुआ है, उसको ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए। उसमें जो है ज्वाइन कर लेंगे, फिर हम लोग उसमें लाइव बात कर सकेंगे, तो इसलिए उसको आप ज्वाइन करके रखिए। और आजकल आपको पता ही है रोज़ जो है चैनल पर संकट मंडरा रहा है, कभी भी गायब हो सकता है ये सब चैनल। मिलियन दो मिलियन वाले का गायब हो जाता है ये सब, तो दस हज़ार बारह हज़ार का है, गायब हो जाएगा, पता नहीं चलेगा। इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि उसको भी ज्वाइन कर लीजिए। चलिए शुरू करते हैं। बात करेंगे दक्षिण पूर्व एशिया भारत के संबंधों की पृष्ठभूमि की। तो देखिए, कहता है कि दक्षिण पूर्व एशिया के साथ भारत का संबंध काफ़ी पुराना है। दक्षिण पूर्व एशियाई देशों की कला, स्थापत्य, संस्कृति काफ़ी हद तक भारतीय तत्वों से प्रभावित है। दरअसल कहता है कि यहाँ पर इन क्षेत्रों में भारत की ग्रंथ लेखन की परंपरा जो है पहुँची, जिससे यहाँ संस्कृति जो यहाँ की जो संस्कृति है वह प्रभावित हुई। पाली भाषाओं के ग्रंथों में प्राचीन ज्ञान एवं दर्शन इत्यादि का यहाँ पर इन क्षेत्रों में प्रसार हुआ। इसके अलावा उपनिवेशवाद के दौर में भी यहाँ बड़ी संख्या में भारतीयों को श्रमिक के रूप में ले जाया गया। इनमें से अधिकांश श्रमिक जो हैं वो वहीं बस गए, यहीं रह गए और वापस भारत नहीं लौटे। तो इस तरह से इस क्षेत्र का नाता जो है भारत से सदियों पुराना है। हाल ही में भारत और थाईलैंड के राजनयिक संबंधों की अगर बात करें तो पचहत्तर वर्ष भी पूरे हो चुके हैं।
भारत वर्तमान में जो है आसियान से संबंधित देशों में कला, वास्तुकला के लिए प्रेरणा का स्रोत रहा है। जैसे कि अगर आप देखें अंकोर वाट, बंगन, बोरोबुदूर, ब्रह्मानंद इत्यादि के मंदिरों आदि इन प्रसिद्ध दक्षिण पूर्व एशियाई स्मारक भारतीय कला और स्थापत्य की गहरी पैठ का प्रमाण देते हैं। आगे कहता है कि दक्षिण पूर्व एशिया एवं भारत के गहरे संबंधों के कारण जो इन क्षेत्रों की कई कलाएं जो हैं ये भारत में भी विकसित हुई है। चूँकि दोनों देशों के बीच में, दोनों दक्षिण पूर्व एशिया एवं भारत के बीच में घनिष्ठ संबंध है, तो कलाओं का या रीति रिवाजों का आदान प्रदान होना स्वाभाविक है। इसी क्रम में रविन्द्रनाथ टैगोर ने दक्षिण पूर्व एशिया की एक बार यात्रा की थी। वहाँ इंडोनेशिया से बांटिक कला को भारत लेकर आए और शांति निकेतन में इस कला को छात्रों से अवगत कराया था। इस तरह से कहा जा सकता है कि भारत और दक्षिण पूर्व एशिया ऐतिहासिक रूप से एक दूसरे से गहरे तौर पर जुड़े हुए हैं, जो दोनों देशों के बीच में संबंध के व्यापक विस्तार विस्तार को उजागर करता है। ये थी पृष्ठभूमि। आगे देखते हैं, बात करेंगे वर्तमान भारतीय रणनीति की। तो देखिए क्या कहता है कि भारत और दक्षिण पूर्व एशियाई देश ऐतिहासिक और सांस्कृतिक रूप से संबंध रखने वाले घनिष्ठ देश हैं। यही वजह है कि दक्षिण पूर्व एशियाई देश भारत की विदेश नीति की प्राथमिकताओं को पूरा करने में अहम भूमिका निभा सकते हैं, विशेष तौर पर सुरक्षा, अर्थव्यवस्था और संस्कृति के क्षेत्र में। संबंधों को और मजबूत बनाने हेतु भारत सरकार के द्वारा जो है लुक ईस्ट पॉलिसी अपनाई गई सन 1990 के बाद। पहले भारत का इस क्षेत्र के साथ रिश्ता आदर्शवादी, जो ऐतिहासिकता के साथ साथ उपनिवेशवाद के साझे अनुभव और सांस्कृतिक रिश्तों पर आधारित था। लेकिन आज का समय व्यापार, निवेश उत्पादन और राष्ट्रीय सुरक्षा जैसे पहलुओं पर आधारित है। कहता है कि लुक ईस्ट पॉलिसी इन्हीं पहलुओं पर आधारित है। लुक ईस्ट पॉलिसी के निर्माण में तत्कालीन प्रधानमंत्री नरसिम्हा राव की महत्वपूर्ण भूमिका थी। यह भारत के उत्तर पूर्वी क्षेत्र के विकास के लिए शुरू की गई थी। उत्तर पूर्वी क्षेत्र का दक्षिण पूर्वी एशियाई देशों के साथ नज़दीकी संबंध है।
यही वजह है कि कई भाषाएँ जो हैं इन देशों से कालांतर में विस्थापित हुए, जैसे कि असम के अहोम बर्मा के साम्राज्य से विस्थापित हुए, जो लाओस एवं थाईलैंड में बोली जाने वाली भाषा से मिलती है। इसके अलावा देखिए, मणिपुर के चिन्स म्यांमार से विस्थापित हुए और इसकी भाषा बिल्कुल भी म्यांमार से लगभग मिलती है, ज़्यादातर मिलती है। कहता है कि लुक ईस्ट पॉलिसी इन दोनों इन देशों के साथ साथ बड़े पैमाने पर आर्थिक एवं सामरिक संबंधों को विस्तार देने के लिए बनाया गया था। इसके अलावा भारत को क्षेत्रीय शक्ति के रूप में स्थापित करने के अलावा हिंद प्रशांत क्षेत्र में चीन के प्रभाव को संतुलित करना भी इस नीति का एक प्रमुख उद्देश्य था। आगे कहता है कि वर्ष 2004 में भारत आसियान साझेदारी की घोषणा की गई। यह घोषणा शांति, प्रगति और साझी समृद्धि पर आधारित थी। दरअसल यह एक व्यापक आर्थिक सहयोग और आतंकवाद से लड़ने के लिए संयुक्त सहयोग की घोषणा की गई थी। आगे कहता है कि आसियान दक्षिण पूर्वी एशियाई देशों का एक क्षेत्रीय संगठन है। ये एशियाई प्रशांत की उपनिवेशी राष्ट्रों के बढ़ते तनाव के बीच राजनीतिक एवं सामाजिक स्थिरता को बढ़ावा देने के लिए स्थापित किया गया था। भारत आसियान संबंधों के बाद भारत और दक्षिण पूर्व एशिया के साथ व्यापार और निवेश के रिश्ते लगातार मजबूत हो रहे हैं। इसके साथ ही हिंद प्रशांत क्षेत्र की सुरक्षा के लिहाज से भी यह काफ़ी महत्वपूर्ण रहा है। कहता है नवंबर 2014 में एक्ट ईस्ट पॉलिसी घोषित किया गया, जो लुक ईस्ट पॉलिसी का ही उन्नत रूप है। इस पॉलिसी का मकसद द्विपक्षीय, क्षेत्रीय और बहुपक्षीय स्तरों पर कनेक्टिविटी को बढ़ावा देना है। वहीं इसके माध्यम से व्यापार और क्षेत्रीय सुरक्षा को भी सुनिश्चित करना है। एक्ट ईस्ट पॉलिसी आसियान देशों के साथ आर्थिक एकीकरण और सुरक्षा सहयोग पर केंद्रित है। ये जो 2014 में एक्ट ईस्ट पॉलिसी लाई गई थी। बात करेंगे चुनौतियों की तो कहता है कि वर्तमान युग में भावनात्मक मुद्दों से कहीं ज़्यादा आर्थिक मुद्दा महत्व रखता है। हालाँकि दक्षिण पूर्व एशिया के साथ भारत के ऐतिहासिक और सांस्कृतिक रिश्ते बहुत ही गहरे हैं, लेकिन वर्तमान में इसे और अधिक जो है आर्थिक तौर पर जो रिश्ते हैं इसे बेहतर करने की हमें आवश्यकता है। यही कारण है कि भारत ने साल 2020 में आरसीईपी क्षेत्रीय व्यापक भागीदारी समझौता, इस पर हम लोग पहले ही विस्तार से चर्चा कर चुके हैं। यदि आप वीडियो नहीं देखें तो प्लेलिस्ट में देख लीजिएगा, से दूरी बनाए रखी, क्योंकि इससे चीन और आसियान देशों के साथ भारत का जो व्यापार घाटा है यह इसका बढ़ने का खतरा था। दरअसल आसियान देशों के साथ भारत का व्यापार संतुलन जो है ये प्रतिकूल है। एक मुद्दा यह भी है कि भारत इस क्षेत्र में कई परियोजनाओं को लेकर के प्रतिबद्ध है, जैसे कि भारत म्यांमार थाईलैंड त्रिपक्षीय राजमार्ग, लेकिन ऐसी परियोजनाओं में अक्सर देरी होती है। वहीं चीन जो है ये BRI belt and road initiative, यह टॉपिक भी हम लोगों ने कवर कर लिया है, मेंस की प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, देख लीजिएगा आप। चीन जो है ये बीआरआई के जरिए इन देशों का विश्वास हासिल करने में लगा हुआ है। इसके अलावा दक्षिण चीन सागर में आसियान देशों के साथ जो चीन के साथ जो विवाद है, जो समय-समय पर खबरों में नज़र आते हैं, चूँकि जो चाइना है यह अपने क्षेत्र के अलावा अन्य दूसरे दूसरे देशों के क्षेत्रों पर भी दिन प्रतिदिन इसका अधिकार बढ़ते जा रहा है। और ऐसे में ये छोटे-छोटे देश जब कुछ उनका नहीं बिगाड़ पाते हैं, ऐसे सिचुएशन में भारत को जो है उनके साथ खड़े रहने की आवश्यकता है। लेकिन आसियान देशों के पक्ष में चीन के विरुद्ध भारत जो है ये खुलकर सामने नहीं आता है और ये घटनाएँ जो हैं कई बार होती है। इससे नकारात्मक स्थिति उत्पन्न होती है। इसके अलावा यदि भारत छोटी-छोटी ताकतों के समर्थन में आवाज़ नहीं उठाता तो चीन की मनमानी जो है यह भी दिन प्रतिदिन बढ़ती ही जाएगी और बढ़ ही रही है। भारत दक्षिण पूर्व एशिया जैसे क्षेत्रों में चीन के दबदबे का बढ़ना कहीं ना कहीं भारत के लिए सबसे ज़्यादा नुकसानदेह है और हिंद महासागर में भारत के लिए यह चुनौती पैदा कर सकता है। और काफ़ी हद तक वर्तमान परिदृश्य को देखते हुए ये कहा जा सकता है कि इन क्षेत्रों में चीन का प्रभाव काफ़ी बढ़ा है। बात करेंगे आगे क्या इसके उपाय होने चाहिए, तो कहता है इनमें कोई दो राय नहीं कि दक्षिण पूर्व एशिया प्रजातीय रूप से चीन से ज़्यादा करीब है।
जबकि सांस्कृतिक रूप से ये भारत से बहुत ज़्यादा नज़दीकियाँ रखता है। यही वजह है कि इंडोनेशिया के एयरलाइंस का नाम गरुड़ एयरलाइंस है। यहाँ आज भी भारत की, भारत का लोकप्रिय रामायण कथाओं का आयोजन होता है। यह क्षेत्र सांस्कृतिक समन्वय का एक अच्छा उदाहरण है। इसलिए ऐसी स्थिति में भारत को चाहिए कि इन क्षेत्र के संबंध में वो आर्थिक जुड़ाव के साथ साथ सांस्कृतिक जुड़ाव को भी मजबूत करने पर जोर दे। इनके साथ ही हिंद महासागर के महत्वपूर्ण शक्ति होने के नाते भारत को इन देशों की संप्रभुता के मुद्दे पर भी साथ देना चाहिए, क्योंकि इस क्षेत्र में चाइना है और भारत है, ये दो महाशक्ति है जो कि दक्षिण पूर्व एशिया में जो क्षेत्र है उस पर अगर चाइना मनमानी करता है तो भारत को इतना अधिकार है या भारत के पास इतना पावर है कि भारत उसको बोल सकता है। लेकिन भारत ऐसा अभी करता नहीं। इससे क्या होता है, छोटे जो हैं क्षेत्र ये भारत की ओर काफ़ी आशा के दृष्टि नज़र से देखते हैं, लेकिन भारत का चुप्पी साध लेना कहीं ना कहीं उनको तकलीफ दे जाता है। केवल और केवल आप अगर सिर्फ व्यापारिक संबंध बना के रखिएगा, जब वह सिचुएशन गलत सिचुएशन में पड़ जाएगा उस समय भी सपोर्ट की आवश्यकता है। आर्थिक स्तर पर भारत को चाहिए कि वो घरेलू स्तर पर प्रतिस्पर्धा में सुधार करे, साथ ही व्यापार करने में आसानी और निवेश प्रवाह को बढ़ावा देने का प्रयास करे। इसके अलावा एमएसएमई क्षेत्रों को सहायता प्रदान कर घरेलू अर्थव्यवस्था को बढ़ावा देना चाहिए। इससे व्यापार घाटे की जो समस्या है काफ़ी हद तक इससे निपटा जा सकता है। असल में इससे आरसीईपी जैसे समझौतों में शामिल होने में आसानी होगी। कुल मिलाकर कहा जाए तो आसियान देशों के साथ मौजूदा मुद्दे को हल करना भारत के राष्ट्रीय हित के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि आप देखिए कि अगर मान लेते हैं ये दक्षिण पूर्व एशिया का जो क्षेत्र है, इन क्षेत्रों में जो क्षेत्र जो देश आते हैं उनसे अगर भारत का सांस्कृतिक संबंध है, व्यापारिक संबंध भी काफ़ी हद तक है, और ये अगर घनिष्ठ होता है तो जब मान लेते हैं दस इसमें क्षेत्र, दस इसमें क्षेत्र हैं, भारत इसके साथ मिल जाता है तो ग्यारह हो जाएगा, चाइना अकेला पड़ जाएगा। और अभी वर्तमान में या भविष्य को देखते हुए चाइना को कमज़ोर करने की आवश्यकता है।
क्योंकि एक अगर चाइना दबेगा तो दस और एक भारत, इन क्षेत्रों का विकास होगा, इनकी परेशानियां कम होगी। तो उम्मीद है आपको ये समझ में आया होगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिए। नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ उसको ज्वाइन कर लीजिएगा। मेंस का चैनल का लिंक दिया हुआ है उसको भी ज्वाइन कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद।